आज हम बनाने जा रहे हैं crispy chicken, बट इस एक crispy fried chicken से मैं बनाऊंगी 3 डिफरेंट डिशेस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप चिकन लवर हैं तो आज की वीडियो बिल्कुल भी स्किप करने वाली या छोड़ने वाली नहीं। बहुत ही इंटरेस्टिंग सी ये रेसिपी है। रेसिपी के साथ साथ चिकन को फ्राई करने के कुछ टिप्स और हैक्स आपके साथ शेयर करूंगी और किस तरह से हम एक रेसिपी को डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं वो भी तरीके आपके साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो प्यारा सा कमेंट, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। 500 ग्राम का एक चिकन ब्रेस्ट लिया था मैंने और उसको इस तरह से चिकन के स्ट्रिप्स में कट कर लिया था। थोड़े से ब्रॉड चिकन स्ट्रिप्स कट करने हैं। अब हम इसमें शामिल करेंगे 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च, फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च लेनी है, 1 टीस्पून पेपरिका पाउडर। साथ ही यहाँ पे मैं शामिल कर दूंगी मिक्स हर्ब्स 1 टीस्पून के करीब, 1 टीस्पून जिंजर पाउडर, अदरक का पाउडर। मज़ीद फ्लेवरफुल इसको बनाने के लिए 1 teaspoon chicken powder, half teaspoon कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून लहसुन का पेस्ट। गार्लिक पाउडर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब एक बैटर तैयार कर लेंगे और यहाँ पे आपको एक मैं हिडन सीक्रेट बताऊंगी कि किस तरह से जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं तो chicken starter जो आपको सर्व किया जाता है या शादियों वगैरह में, तो उसमें क्या सीक्रेट यूज़ होता है। तो यहाँ पे 2 अदद अंडे मैं ले लूँगी। अच्छी तरह से इनको हम फेंट लेंगे। एक बैटर मैं तैयार करने लगी हूँ इसकी कोटिंग के लिए। अब इसमें हम शामिल कर देंगे सोडा ड्रिंक। कोई भी सोडा ड्रिंक आपने हाफ कप इसमें शामिल कर देनी है। ये एक हिडन सीक्रेट है, आपको देखने में थोड़ा ऑड लगेगा, लेकिन ये एक ऐसा टिप है जो कि रेस्टोरेंट्स वाले इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से चिकन जो है वो एक्स्ट्रा जूसी और टेंडर बनता है और बहुत crispy बनता है और टेस्ट भी इसका नेक्स्ट लेवल पे चला जाता है। अब इसमें 5 से 7 टेबल स्पून के करीब मैदा शामिल कर देंगे। इतना मैदा आपने शामिल करना है कि इसकी एक नॉर्मल कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार हो जाए। ये आप चेक करें, इस कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए। तो 5 से 7 टेबल स्पून के करीब इसमें मैदा शामिल होगा। अब सारा बैटर हम चिकन के ऊपर पोर कर देंगे। बहुत ही सिंपल सी ये रेसिपी है। अगर आप चिकन लवर्स हैं और अक्सर चिकन लवर्स को रात के टाइम चिकन खाने की क्रेविंग्स होती हैं तो उस टाइम के लिए ये बेस्ट रेसिपी है। फोक की मदद से हम इसको मिक्स करेंगे और इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा कांटे की मदद से इसको मारेंगे ताकि चिकन की जो मैरिनेशन है वो अच्छी तरह से चिकन के अंदर चली जाए। तो ये स्टेप आपने ज़रूर करना है। अब इसको मैरिनेट होने के लिए कम से कम आप आधा घंटा ज़रूर रखें, ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 घंटे भी रख सकते हैं। एक सीक्रेट से डिप तैयार करेंगे। 1 कप मायोनीज लेंगे और उसमें 2 टेबलस्पून टोमेटो केचप शामिल कर देंगे।
बिल्कुल थोड़ा सा हम इसमें शामिल करेंगे नमक, फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च थोड़ी सी, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, फ्रेश कटा हुआ धनिया, हरा धनिया, और साथ इसको मज़ीद स्पाइसी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे शामिल किया है सिराशा सॉस। आप चाहें तो यहाँ पे हॉट सॉस या चिली सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और साथ इसमें मैंने शामिल की थी शक्कर थोड़ी सी, आप चाहें तो चीनी भी शामिल कर सकते हैं इसको स्वीट सा टेस्ट देने के लिए। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे और फ्रिज में रख देंगे। नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं। थोड़ा सा ऑयल गरम करेंगे और उसमें फ्रेश कटा हुआ चॉप किया हुआ लहसुन फ्राई करेंगे। बहुत डिफरेंट सी ये रेसिपी है, लेकिन यकीन करें कि बहुत हाई क्वालिटी इसका टेस्ट होने वाला है। चॉप्ड लहसुन को फ्राई करने के बाद हम इसको निकाल लेंगे। ओवर फ्राई नहीं करना, वरना लहसुन में से जले हुए की स्मेल आएगी। प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आए तो इसको टिश्यू पेपर पर निकाल के साइड पर रख लें। चिकन मैरिनेट हो चुका है, तकरीबन 1 घंटा मैंने इसको मैरिनेशन टाइम दिया था। अब मैं इसको शैलो फ्राई करूंगी, डीप फ्राई नहीं करूंगी। ऑयल अच्छी तरह से गर्म करेंगे एक पैन में और चिकन को फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने का तरीका वही है, मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। और एक और मज़े की बात कि ये चिकन बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा क्योंकि इसमें हमने सोडा ड्रिंक का इस्तेमाल किया है। सॉफ्ट जल्दी हो जाएगा, इंतहाई crispy बनेगा। बड़ी डिफरेंट सी रेसिपी है। मैंने अभी तक बहुत सी रेसिपीज़ शेयर की हैं, लेकिन बिलीव करें कि ये रेसिपी मेरे दिल को लग गई थी, बहुत ही इसका मज़ा आया था, सबसे बढ़ के डिफरेंट थी। फ्राई होने के बाद इसको हमने किसी स्टेनर पे निकालना है, टिश्यू पेपर पे नहीं निकालना। टिश्यू पेपर में निकालने से चिकन सोगी हो जाएगा। अब हम आ जाते हैं इसको किस तरह से हमने 3 रेसिपीज़ को सर्व करना है। 3 तरीके से किस तरह हम इस चिकन को यूटिलाइज़ कर सकते हैं। जो तरीका आपके घर में जिसको जो पसंद है उसको उस तरह से सर्व करें। एक और मज़े की टिप शेयर करूँगी यहाँ पे सैलड के बारे में। मैंने यहाँ पे लिया है आइसबर्ग। आइसबर्ग को अगर आपने सुपर क्रंची करना है तो आपने इसको बर्फ़ वाले ठंडे पानी में 20 से 25 मिनट के लिए डिप करके रख देना है। आइसबर्ग को भी और लेटस को भी, यानी कि आइसबर्ग और सलाद पत्ता। सुपर crispy करने के लिए और इसका कलर ख़राब ना हो, इस्तेमाल से पहले बर्फ़ वाले ठंडे पानी में आप इसको आधे घंटा 45 मिनट्स तक के लिए भी रख सकते हैं। लेटस और आइसबर्ग के बाद यहाँ पे शामिल करूँगी मैं टोमेटोज़ के क्यूब्स, बीज निकाल लेंगे। साथ यहाँ पे हरा प्याज था, ग्रीन अनियन, मैंने वो शामिल कर दिया है, दोनों पार्ट, वाइट पार्ट भी और ग्रीन पार्ट भी। ऑलिव्स शामिल कर दूंगी, ऑप्शनल हैं, हों तो डाल लें, नहीं तो स्किप कर दें। साथ यहाँ पे फ्राइड गार्लिक शामिल करूँगी जो मैंने ऑलरेडी फ्राई करके रखा है, बहुत मज़े का इसका टेस्ट आएगा। और ऊपर हम डालेंगे डिप जो हमने ऑलरेडी तैयार करके रखी है। और उसके अलावा कोई सिजलिंग, कोई स्पाइसेस हमने इसमें ऐड नहीं करनी क्योंकि डिप में हर चीज़ का टेस्ट मौजूद है। वेजीज आप अपनी मर्ज़ी की इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद चिकन ऊपर रखेंगे जो हमने फ्राई किया है, उसके क्यूब्स कट कर लेंगे और चिकन रख देंगे। है ना मज़े की रेसिपी। वेजिटेबल्स अपनी मर्ज़ी के इस्तेमाल कर सकते हैं, सिर्फ इसको एक प्रेजेंट करने का तरीका है।
जो सैलड लवर्स हैं उनके लिए रेसिपी बहुत मज़े की है। नेक्स्ट आ जाते हैं, इसके हम सैंडविचेस तैयार करेंगे। चिकन को हम काट लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत आराम से ये कट हो रहा है, बहुत सॉफ्ट और टेंडर ये चिकन रेडी हुआ है और crispy भी। तो चिकन लवर्स के लिए बेस्ट ऑप्शन है, जिन्हें सैंडविचेस का शौक़ है और उसमें भी चिकन चाहिए तो ये रेसिपी आपके लिए है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ब्रेड पे मैं डिप लगा लूँगी सबसे पहले, no need of ketchup and mayonnaise. Dip में वही बात के सब कुछ है, सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं, स्टेप्स हैं। लेटस इस्तेमाल की है, आपने अपनी मर्ज़ी की वेजेस कर सकते हैं, आइसबर्ग भी यूज़ कर सकते हैं, टोमेटोज़ एंड अनियंस भी रख सकते हैं, क्यूकम्बर भी ऐड कर सकते हैं। चिकन रख दूंगी मैं। उसके बाद फिर यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे फ्राइड गार्लिक का। अगर आपको गार्लिक का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद चीज़ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, मेरे पास स्लाइसेस नहीं थे, मैंने यहाँ पे क्रश करके मोज़रेला चीज़ इस्तेमाल की है। आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहें तो as it is cold sandwich के तौर पे भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। मैंने यहाँ पे ग्रिल कर लिया था। बटर ले लें, देसी घी ले लें, जो आपको पसंद हो वो पैन में डालें और उसके बाद ग्रिल कर लें सैंडविच को। आराम से इसकी साइड चेंज कर दूंगी मैं। crispy सा सैंडविच यहाँ पे तैयार हो रहा है मेरा। ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। और समटाइम्स ऐसा होता है कि कुछ बच्चे घर में या कुछ बड़े होते हैं जिन्हें सिर्फ चिकन पसंद नहीं होता, सैंडविचेस की ज़रूरत पड़ जाती है या सैलड का दिल कर जाता है, तो ये रेसिपी आपके लिए बहुत easy हो जाएगी। सेकंड रेसिपी भी चिकन की हमारी रेडी हो चुकी है, यानी कि जो चिकन मैंने फ्राई किया था उससे सेकंड रेसिपी तैयार कर दी है। आप ये चेक कर सकते हैं। बहुत ही मज़े का सैंडविच लग रहा था ये। आप भी बनाइएगा और ट्राई कीजिएगा, आपका बहुत easy हो जाएगा काम। आप इस बैटर को चिकन का बना के रख सकते हैं, ओवरनाइट भी इसको स्टोर कर सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि आप 3 से 4 घंटे के अंदर अंदर इस्तेमाल इसको कर लें चिकन को। तो थर्ड तरीका है, इसको हम एज it is ही सर्व करेंगे। जिनको सिर्फ चिकन खाना पसंद है तो ये उनके लिए है। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मुझे तो इस रेसिपी का बहुत मज़ा आया था और इस वीडियो को बनाने का भी बहुत मज़ा आया था। आज की वीडियो से रिलेटेड अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी, रेसिपीज़ आपको मेरी कैसी लगती हैं कमेंट बॉक्स में मुझे बताते रहा करें। तो वीडियो को ख़त्म करते हैं। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। मिलते हैं अगली बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।